हेलो स्टूडेंट्स, हमारे पास क्वेश्चन है the voltage of the cell Z N oblique Z N C N four double negative oblique C N negative, ये कॉमा लगा होता है, ऑब्लिक साइन, ऑब्लिक साइन भी यहाँ पर हो सकता है। Salt bridge Z N double positive oblique Z N, ये हमारे पास एनोड है और ये हमारे पास कैथोड है। इसका E cell is 0.099 value है। यहाँ हमें फॉर्मेशन कांस्टेंट निकालना है of this reaction, Z N double positive plus four C N negative convert into Z N C N whole four double negative, ये कॉम्प्लेक्स बन गया हमारे पास। यही ओनली रिएक्शन, complexation reaction जो है वही अज्यूम करनी है और दूसरी कोई नहीं अज्यूम करनी है। लिखा है साफ साफ, जब कॉम्प्लेक्सेशन होता है तो only Z N double positive plus four C N negative complexation reaction of importance. इसका मतलब ये कि ये जो रिएक्शन है इसमें जो कॉम्प्लेक्स है वो केवल इन्हीं से बनाना है, आपको अपनी तरफ से कोई और इसमें एक्स्ट्रा ऐड नहीं करनी है। ठीक है, तो हमें के एफ कैलकुलेट करना है, तो के एफ के लिए अब आप इस रिएक्शन पर डायरेक्ट आ जाओ। यहाँ देखो ये लिखा हुआ है, तो इसके लिए के एफ लिखना है, तो के एफ इक्वल टू क्या हुआ, concentration of this complex upon concentration of Z N double positive upon concentration of C N negative. तो क्या हमारे पास सी एन नेगेटिव आयन का कंसंट्रेशन दिया हुआ है? ठीक है, सेल देख लो, सेल में हाँ सी एन नेगेटिव आयन का कंसंट्रेशन दिया हुआ है, ये हम इसको यूज कर लेंगे, बिल्कुल ठीक बात है। अब हमारे पास क्या Z N double positive ion का कंसंट्रेशन दिया हुआ है? नहीं, जेड एन डबल पॉजिटिव आयन का फ्री आयन का कंसंट्रेशन हमारे पास नहीं है। हमारे पास कॉम्प्लेक्स का कंसंट्रेशन तो है, तो कॉम्प्लेक्स का कंसंट्रेशन 0.45 दिया हुआ है ये। तो हमें किसकी कंसंट्रेशन चाहिए? हमें कंसंट्रेशन चाहिए Z N double positive ion की, उसे निकालते हैं। ठीक है, तो <clears throat> चलो देखो मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, सबसे पहले तो दोनों साइड जेड एन का यूज होना था, यानी एनोड पर जिंक का ऑक्सीडेशन होना था और कैथोड पर Z N double positive ion का रिडक्शन होना था। यानी अगर आप S R P standard reduction potential of zinc double positive minus standard reduction potential of zinc करेंगे तो वैल्यू जीरो आएगी, यानी ई डिग्री सेल इस रिएक्शन में जीरो होगा। तो ई डिग्री सेल जीरो है, तो मैंने यहाँ लिखा है ई डिग्री सेल जीरो। तो अब नर्न्स्ट इक्वेशन हमारे पास क्या है, E cell equal to E degree cell minus point zero five nine one upon two, क्योंकि दो इलेक्ट्रॉन का ही गेन लॉस हो रहा है, log concentration of Z double positive L H S upon concentration of Z double positive R H S, ये टर्म हम यूज करने वाले हैं। तो अब एल एच एस में जो कॉम्प्लेक्स था उसमें जेड डबल पॉजिटिव आयन का कंसंट्रेशन तो वो दिया ही नहीं है, हमें आर एच एस का कंसंट्रेशन दिया हुआ है। आप देख सकते हैं आर एच एस का कंसंट्रेशन three point eight into ten minus four दिया हुआ है। तो आप इस वैल्यू को आर एच एस की जगह प्लेस कर सकते हैं, ये प्लेस कर दिया हमने three point eight four into ten to minus four. But L H S का कंसंट्रेशन हमको नहीं दिया है, तो हमें ये निकालना पड़ेगा। ई सेल का वैल्यू दिया था, ई सेल का वैल्यू डाल दिया nine. और यहाँ पर जब आप इसको सॉल्व करते हैं तो Z double positive ion is equal to आपके पास आ जाता है one point seven into ten to the power minus seven. ये जो वैल्यू आई ये Z double positive ion L H S आ गया। अब हमारे पास के एफ निकालना था, तो आपको उसके लिए जिंक डबल पॉजिटिव आयन का कंसंट्रेशन मालूम होना चाहिए, जो कि हमको ये मिल गया। सी एन नेगेटिव आयन का कंसंट्रेशन मालूम होना चाहिए, बिल्कुल ये दिया हुआ है। कॉम्प्लेक्स का कंसंट्रेशन मालूम होना चाहिए, ये रहा कॉम्प्लेक्स, इसका कंसंट्रेशन मालूम होना चाहिए, तो ये पॉइंट फोर फाइव। बस अब इसकी वैल्यू डाल दो, के एफ मिल गया। तो चलो मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं ये जेड एन डबल पॉजिटिव, बिल्कुल वही रिएक्शन उतार के रख दी यहाँ पर। Z N double positive aqueous plus four C N negative convert into Z N C N four C N whole four double negative. इसके लिए के एफ, तो के एफ इक्वल टू आपने लिखा complex ion, concentration of complex ion divided by concentration of Z N double positive, concentration of C N negative power four. Value जो जो आपने कैलकुलेट की, अब ये दिया था हमारे पास पॉइंट फोर फाइव, ये कॉम्प्लेक्स दिया हुआ है यहाँ पर आप देख सकते हैं पॉइंट फोर फाइव, और ये वैल्यू भी आप देख लो two point six five into ten minus three, तो आपने ये लिखा है two point six five into ten minus three, C N negative ion की कंसंट्रेशन है, बट यहाँ पावर फोर तो फोर लगाया। और अभी अभी जस्ट आपने कैलकुलेट किया था जेड डबल पॉजिटिव आयन, तो ये वैल्यू थी one point seven into ten power minus seven. जब आपने इस वैल्यू को सॉल्व किया तो के एफ इक्वल टू आपके पास है one point sorry five point three six into ten to the power sixteen, ये आपका आंसर होगा।